लगातार देखा आपने कि किस तरह से जो तस्वीरें हैं वो निकलकर सामने आ रही हैं और हमारे साथ सुनील अर्कवंशी, मैं आप ही का रुख करना चाहूँगा। सर देखिए, उन्होंने जिस तरह से कहा कि विपक्षी पार्टियों के द्वारा इस बात पर सवाल उठाए जाते हैं ई वी एम को लेकर, और दूसरी बात कि निष्पक्ष चुनाव, क्योंकि अभी हम थोड़ी देर पहले जिस तरह से बात कर रहे थे तो Samajwadi party के जो प्रवक्ता हैं मनोज जी, उन्होंने भी कहीं ना कहीं चुनाव आयोग पर सवाल खड़े किए। तो ये तमाम जो चुनाव आयोग पर सवाल खड़े किए जाते हैं, ई वी एम पर सवाल खड़े किए जाते हैं, इसको लेकर भी और आगे भी उन्होंने कहा कि हम जो है इससे सबक लेंगे और रणनीति बनाते हुए नजर आएंगे। मेरा सवाल आपसे ये है कि देखिए, Akhilesh yadav ने सीधे तौर पर हमला बोला ओम प्रकाश राजभर को लेकर, हालांकि उन्होंने नाम नहीं लिया। उन्होंने लिखा है कि एक एक विधायक तो जीता है, लेकिन कई दलों के जो भावी मंत्री हैं वो हार गए हैं। सीधा निशाना ओम प्रकाश राजभर और कहीं ना कहीं दारा सिंह चौहान नजर आ रहे हैं। आप क्या कहेंगे सुनील जी?
नहीं नहीं, देखिए, जब Akhilesh yadav जी के साथ थे तो ये हमारे राष्ट्रीय अध्यक्ष जी और और गठबंधन के साथी थे तो वो बहुत अच्छे थे, मगर जब उनका काम निकल गया तो उसके बाद हम लोग गलत हो गए। तो कहीं ना कहीं Akhilesh yadav जी जो पिछड़े समाज से नेता मानी राष्ट्रीय अध्यक्ष श्री ओम प्रकाश राजभर जी आज उभर कर आ रहे हैं, तो वो Akhilesh yadav जी को अच्छा नहीं लग रहा है। पी डी ए की बात तो जरूर Akhilesh yadav जी करते हैं, मगर पिछड़ा नेता कोई आगे आए ये Akhilesh yadav जी को मंजूर नहीं है।
जी
इसलिए Akhilesh yadav जी कहीं ना कहीं हमारे नेता के ऊपर टिप्पणी करने का काम करते हैं और ये नहीं चाहते हैं कि Akhilesh yadav जी के आगे कोई पिछड़ा नेता उभर कर आए। रही बात आज जो जनादेश आया है उसका हम लोग सम्मान करते हैं, हम लोग सीख ले इस, इससे लेने का काम कर रहे हैं और जो भी कमियां रही हैं लोकल स्तर पर जो कमियां रही हैं उन कमियों को भी हम दूर करने का काम करेंगे। और अगला चुनाव अभी आप दो हज़ार चौबीस का देखने का काम करिएगा कि किस तरीके से एन डी ए गठबंधन मजबूती से चुनाव लड़ने का काम करेगा। हम लोग इससे इस चुनाव की हार से घर में बैठने वाले नहीं है, ना ही ए सी कमरे में बैठने वाले हैं। लगातार इसकी समीक्षा होगी, लगातार हम बूथ पर काम करने का काम करेंगे। राष्ट्रीय अध्यक्ष जी के नेतृत्व में, एन डी ए गठबंधन के नेतृत्व में जो भी दिशा निर्देश कार्यकर्ताओं तक होगा उसको पूरा करने का काम किया जाएगा। तो हम लोग आज ये ठीकरा फोड़ने वाला काम, आज यही ट्वीट जो अभी Akhilesh yadav जी ने किया है, यही जो अगर नतीजा इनके पक्ष में नहीं जाता तो ये शासन प्रशासन और सत्ता का दुरुपयोग और चुनाव आयोग ने निष्पक्ष चुनाव नहीं कराया, प्रशासन ने जो है वोटर को घर से नहीं निकलने दिया, तमाम इस तरीके के ट्वीट शिवपाल यादव के, Akhilesh yadav जी के आने का काम करते और यही सपा प्रवक्ता जो टी वी चैनल पर बैठते तो आज यही सब बोलने का काम करते हैं। मगर आज उनको ये लग रहा है कि सब कुछ सही है, तो हम लोग भी यही पूछना चाहते हैं, क्या अब ये बताइए क्या ये सारी चीजें अब सही है या नहीं सही है? अभी आप बड़ी बड़ी बातें जरूर करेंगे आके टी वी चैनल पर बैठकर और करते भी हैं कि आज महंगाई इतनी है, आज ये सब तमाम मुद्दे, जातिगत जनगणना के भी मुद्दे गिनाने का काम करेंगे। मगर जब इनकी सरकारें रहती हैं तब इनको जातिगत जनगणना मुद्दा याद नहीं रहता है, न्याय समिति की रिपोर्ट लागू याद कराना नहीं रहता है, तब ये सारी चीजें भूलने का काम करते हैं। तो इसलिए अभी बहुत ज्यादा खुश होने की जरूरत नहीं है कि अभी अभी दो हज़ार चौबीस का चुनाव है, दो हज़ार चौबीस के चुनाव में आपको जनता खुद सबक सिखाने का काम करेगी, क्योंकि आपकी सरकार रहते ना तो आपने जातिगत जनगणना कराने का काम किया, ना आपकी सरकार रहते न्याय समिति की रिपोर्ट लागू कराने का काम किया।
हम्म
तो हम लोग मजबूती से दो हज़ार चौबीस का चुनाव लड़ने का काम करेंगे और चौबीस में जो हम लोगों का लक्ष्य है उस लक्ष्य को हर हालत में हम लोग पाने का काम करेंगे।
ठीक है। फराज जी, अखिलेश जी का जो ट्वीट सामने आया है उन्होंने कहा है कि गिरगिटिया जो प्रत्याशी हैं, गिरगिटी प्रत्याशियों को एक संदेश है, जनता ने उनका असली रंग पहचान लिया है। फराज जी, किसको संबोधित कर रहे हैं?
देखिए शांत
गिरगिट किसको बोला जा रहा है?
देखिए शांतनु जी, क्या है कि भारतीय लोकतंत्र में और एज अ जिम्मेदार सिटीजन होने के नाते <clears throat> मैं एक बात कहूँगा कि आप ये बताइए कि घोसी में दारा सिंह चौहान जी हमारे एम एल ए थे और उनको तोड़ करके bjp ले गई और उन्होंने दोबारा इलेक्शन कराया। आप देखिए कि कि, कितने कितने नहीं देखिए इन्होंने मध्य प्रदेश में क्या किया, इन्होंने अब अब वैसे तो बात करिएगा तो फिर बिल्कुल तोड़ करके ले गए, हंड्रेड परसेंट bjp तोड़ के लेकर के चले गए।
तोड़ के ले गए, खुद चले गए।
अगर bjp ना चाहती तो क्या वहां चले जाते? तो मैं आपकी इस बात से बिल्कुल भी मुत्तफिक नहीं हूं। और दूसरी बात यह है कि आप देखिए अननेसेसरी एक घोसी में इन्होंने बाई इलेक्शन करा दिया, तमाम रिसोर्सेज वेस्ट हुए, समय की बर्बादी हुई, प्रशासन के समय की बर्बादी हुई और तमाम पैसा वेस्ट हुआ। तो भारतीय जनता पार्टी ये है कि जहां जब सरकार बना नहीं पाती है, अगर कहीं से जीत नहीं पाती है तो उसको तोड़ने का काम और चुराने का काम करती है।
तो ये गिरगिटी प्रत्याशी किसको बोला जा रहा है सर?
शांतनु जी
ओम प्रकाश राजभर के लिए बोला जा रहा है या फिर दारा सिंह चौहान के लिए बोला जा रहा है?
नहीं प्रत्याशी, देखिए देखिए हमारे राष्ट्रीय अध्यक्ष माननीय Akhilesh yadav जी की ये शालीनता है कि उन्होंने किसी पर कोई भी व्यक्तिगत टिप्पणी नहीं की और ना ही मैं आ रहा हूं
नहीं, उन्होंने ट्वीट किया है सर, वही मैं पढ़ रहा हूँ। मैं, मैं, मैं उन्होंने जो लिखा वह वही पढ़ रहा हूँ।
जी
उन्होंने लिखा ये गिरगिटी प्रत्याशियों को भी एक संदेश है कि जनता उनके असली रंग पहचान गई है।
जी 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 तो देखिए उन्होंने किसी का नाम नहीं लिया। और दूसरी बात मैं शांतनु जी आपकी इसी बात का जवाब देना चाहता हूं कि माननीय ओम प्रकाश राजभर जी, हम लोगों को हम लोगों को ये निर्देश हैं, हम लोगों को ये ट्रेनिंग दी जाती है कि हम किसी के ऊपर भी व्यक्तिगत टिप्पणी ना करें। अदरवाइज आज हमारे पास व्यक्तिगत टिप्पणी करने के लिए बहुत आ, सामान मौजूद है। आप ये बताइए कि ओम प्रकाश राजभर जी ने क्या कहा, हमारे राष्ट्रीय अध्यक्ष जी को नहीं कहा। उन्होंने कहा कि Akhilesh yadav जी जो हैं वो आठ तारीख के बाद सैफई में नजर आएंगे। अरविंद राजभर जी जो इनके बेटे हैं उन्होंने भस्मासुर तक कहा।
चलिए ठीक है, अब वक्त की कमी है फराज
लेकिन बस शांतनु जी दो बीस सेकंड, शांतनु जी बीस सेकंड मैं एक मैसेज देना चाहता हूं कि हमारे राष्ट्र दस सेकंड दस सेकंड कि हमारे राष्ट्रीय अध्यक्ष माननीय Akhilesh yadav जी जिस आदमी को छू लें वो M P M L A M L C ऐसे ही बन जाता है।
जी, बस दस सेकंड, दस सेकंड का जी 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 चलिए ठीक है, बहुत बहुत शुक्रिया फराज किदवई साहब आपका, कृष्णमोहन पांडे जी आपका, रजा रिजवी जी आपका भी, और आ, सुनील जी आपका भी बहुत बहुत शुक्रिया। तो देखिए।